Namaskar Dosto, मैं हूं Dr. Amrish Khari, आपका अपने YouTube channel Healthy Subscribers पर स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे REPL 2 के बारे में। ये एक homeopathy की पेटेंट दवाई है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि किन रोगों में और किन लक्षणों में से हम देते हैं। जानने के लिए वीडियो पूरा देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हेल्थ रिलेटेड वीडियो से आप अपडेटेड रहें। REPL 2 को हम छाती के दर्द में देते हैं, angina में देते हैं। ये दवाई पेशेंट को तब दी जाती है जब पेशेंट के छाती का दर्द वहाँ तक जाता हो। ऐसी कंडीशन में दवाई बहुत असरदार रहती है। दोस्तों, हार्ट से संबंधित कोई भी पेशेंट को रोग हो, उसके कारण छाती में दर्द होता हो, तो ऐसी कंडीशन में ये दवाई बहुत असरदार रहती है। हार्ट मसल्स के लिए असरदार रहती है, मजबूती देती है, ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाती है। रियोमेटिक कार्डिटिस में ये दवाई हम पेशेंट को दे सकते हैं। अगर इसके कारण दर्द हो तो उसमें भी काफ़ी राहत मिलती है। दोस्तों, इसके कॉम्पोजिशन की बात कर लेते हैं, यानी इसमें कौन सी homeopathy मेडिसिन डाली गई है। सबसे पहली दवाई इसमें रेननकुलस मदर टिंचर फॉर्म में डाली गई है। पूरी छाती में अगर पेशेंट को दर्द हो, खासतौर पर लेफ्ट साइड में वॉयलेंट पेन हो और जिसके कारण पेशेंट को ये दर्द वहाँ तक जाता हो, वहाँ भी पेशेंट की नहीं उठती हो, तो ऐसे लक्षणों में रेननकुलस दवाई बहुत असरदार रहती है। अगली दवाई इसमें टैबेकम मदर टिंचर फॉर्म में डाली गई है। पेशेंट को छाती का दर्द अगर अचानक हो जाए तो ऐसी कंडीशन में ये दवाई बहुत असरदार रहती है। छाती के दर्द के साथ साथ हार्ट मसल्स को भी ये दवाई मजबूती देती है। पेशेंट को अगर नर्वस इंडाइजेशन हो और दर्द के कारण पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत होती हो तो टैबेकम मदर टिंचर फॉर्म में बहुत यूजफुल दवाई रहती है। अगली दवाई इसमें स्पाइजेलिया है। पेल्पिटेशन ऑफ हार्ट और पल्स इरेगुलर होने पर स्पाइजेलिया मदर टिंचर फॉर्म में पेशेंट के लिए बहुत असरदार दवाई रहती है। दोस्तों, अगली दवाई इसमें क्रेटेगस डाली गई है, जो कि छाती के दर्द के लिए बहुत असरदार रहती है। पेट से ऊपर पेशेंट को छाती में अगर दर्द हो, इसके साथ साथ शार्प कटिंग पेन देखने को मिलता हो, पेल्पिटेशन देखने को मिलती हो, पल्स रेट बहुत स्ट्रॉन्ग हो, इसके साथ हार्ट एक्शन बहुत रैपिड देखने को मिलता हो, तो ऐसी कंडीशन में ये दवाई हम पेशेंट को देते हैं। कोलेस्ट्रॉल के कारण अगर दर्द हो तो उसको भी ठीक करती है, कोलेस्ट्रॉल को कम करती है, हार्ट मसल्स को मजबूती देती है। और अब मेट डाली गई है। ये दवाई पेशेंट को हार्ट अफेक्शन में तब दी जाती है जब पेशेंट हाइपरटेंशन यानी हाई बीपी का शिकार रहता है। इसके साथ पेशेंट को अगर शुगर भी हो तो उसमें ये दवाई बहुत असरदार रहती है। ऐसी ही कुछ और दवाइयाँ भी इसमें डाली गई हैं जो पेशेंट को किसी भी वजह से, किसी भी हार्ट डिजीज़ के कारण अगर छाती में दर्द होता है तो उसको ठीक करती है और उस कारण को भी ठीक करती है, छाती के दर्द में भी राहत देती है। जैसे अगर पेशेंट को हाइपरटेंशन की शिकायत है तो उसको भी ठीक करती है, कंट्रोल करती है, हार्ट मसल्स को ठीक रखती है, सूजन आ जाए तो उसको भी ठीक करती है। इस दवाई के डोजेस की बात की जाए, वैसे तो अगर आपको इनमें से कोई भी परेशानी है तो एक बार अपने homeopathy डॉक्टर से consult ज़रूर कर लें। बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी दवाई नहीं खानी चाहिए। लेकिन जो इसकी कॉमन डोज होती है लगभग 10 से 15 ड्रॉप्स एक चौथाई कप पानी में डालकर दिन में 3 से 4 बार दी जाती है।
लेकिन मैं फिर भी आपको बोलूँगा कि डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें, बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी दवाई नहीं खानी चाहिए। इसके लिए आप अपने डॉक्टर से मिले, नहीं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमसे संपर्क कर इलाज या सलाह ले सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन में हमें बताएं कि हमारी वीडियोज़ आपको कैसी लगती हैं। Thank you.